Hello students, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ बेटा सभी अच्छे होंगे और अपना ख्याल भी रख रहे होंगे। तो बेटा आज हम करने जा रहे हैं अपनी वर्कशीट नंबर 51, ठीक है, सिक्स टू एट्थ क्लास के बच्चों के लिए बेटा, और दो तारीख की आपकी ये वर्कशीट है, ठीक है। और बेटा किसकी है ये? हिंदी मीडियम के है, हिंदी मीडियम के बच्चों के लिए, ठीक है। इंग्लिश मीडियम के लिए अलग से बनी हुई है, तो आप उसको देख लेना, ओके। और बेटा ये आपकी आज आई है जो एसएसटी सब्जेक्ट की आई है, ठीक है, यानी कि सामाजिक विज्ञान से रिलेटेड आपकी ये वर्कशीट आई है। तो चलिए बेटा स्टार्ट करते हैं, जानते हैं आज कुछ। तो आप पिक्चर से देखकर भी समझ गए होंगे कि आज हम क्या जानेंगे, अपनी विरासत के बारे में जानेंगे, ठीक है, जो धरोहर है हमारी या ऐतिहासिक स्थल है उनके बारे में, ओके। तो सबसे पहला क्या है बेटा, यहाँ पर आप जा भी चुके होंगे, ठीक है, कुछ को तो ये देखते ही पता भी चल गया होगा क्या है ये, कुतुब मीनार, ठीक है। तो अब कुतुब मीनार क्या है बेटा, इसके बारे में क्या क्या इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं तो वो पढ़ेंगे हम, जो कि क्या है, कुतुब मीनार एक इस पांच मंजिला इमारत का निर्माण आरंभ में ग्यारह सौ तिरानवे में कुतुबुद्दीन ऐबक ने करवाया था, ठीक है। तो इस जो पांच मंजिल इमारत, देखो पांच मंजिल है, एक दो तीन चार और पाँच, ठीक है। तो इस पांच मंजिल इमारत का निर्माण किसने करवाया था बेटा, कुतुबुद्दीन ऐबक ने करवाया था, ठीक है। ये यद्यपि यह केवल इसके आधार का ही निर्माण करवा पाया, ठीक है। तो क्या था बेटा, जो कुतुबुद्दीन था, ऐबक था, उसने सिर्फ इसका आधार का निर्माण करवाया था, ठीक है, सिर्फ नीचे नीचे का, जिसे आप नींव कहते हो, उस उसका निर्माण ये करवा पाया था, ओके। उसके बाद फिर इसका निर्माण कैसे हुआ बेटा, उसके उत्तराधिकारी इल्तुतमिश ने लाल बलुआ पत्थर द्वारा इसकी तीन मंजिलों का निर्माण किया। तो तुम बेटा ये तीन मंजिल देख रहे होंगे, ये एक जैसी हैं, ठीक है। तो इसका निर्माण लाल बलुआ पत्थर से किसने करवाया था, उसके उत्तराधिकारी इल्तुतमिश ने करवाया था, ठीक है। इस पर एक एक नंबर के क्वेश्चन भी बन जाते हैं, तो आप ऐसे याद रखना। जबकि इसकी अंतिम दो मंजिलों का निर्माण फिरोज शाह तुगलक द्वारा संगमरमर एवं बलुआ पत्थर से करवाया गया। अब बेटा ये तुम दो ऊपर की मंजिल देख रहे होंगे, इसमें वाइट वाइट दिख रहा है तुम्हें, ठीक है। तो ये क्या है, संगमरमर, ठीक है। तो संगमरमर के पत्थर से और लाल बलुआ पत्थर दोनों की सहायता से इसके ऊपर की दो मंजिलों का निर्माण करवाया गया था। किसके द्वारा बेटा, फिरोज शाह तुगलक के द्वारा करवाया गया था, ठीक है। तो और इसकी ऊंचाई कितनी है बेटा, 73 मीटर इसकी ऊंचाई है, ओके। अब तुमसे ये भी पूछा जा सकता है कि आरंभ किसने करवाया था, तो कुतुबुद्दीन ऐबक ने, ठीक है। और इसकी जो तीन मंजिलों का निर्माण किसने करवाया था, जो पहली तीन मंजिलें थी, तो वो करवाया था बेटा इल्तुतमिश ने। और इसको कंप्लीट या पूरा किसने करवाया था, तो वो करवाया था फिरोज शाह तुगलक ने, ठीक है, याद रखना ये बात। और इसकी ऊंचाई कितनी होती है, तिहत्तर मीटर होती है, ठीक है, होती है नहीं है, ठीक है। अब नेक्स्ट जो है बेटा तुम डायग्राम में देख रहे होंगे, तो ये है हमारा लाल किला, ओके। तो लाल किले के बारे में जानेंगे बेटा कि लाल किला क्या है। इसका निर्माण मई सोलह सौ उनतालीस से अप्रैल सोलह सौ अड़तालीस के मध्य मुगल बादशाह शाहजहाँ द्वारा करवाया गया था, ठीक है। तो लाल किले का जो निर्माण है बेटा वो किसके द्वारा करवाया गया, मुगल बादशाह थे जो, ठीक है, जिसका नाम क्या था, शाहजहाँ, उनके द्वारा ये करवाया गया था। क्यों करवाया गया था? जब उसने अपने साम्राज्य की राजधानी आगरा से, ठीक है, अपने साम्राज्य की जो राजधानी थी उसको आगरा से दिल्ली स्थानांतरित करने का निर्णय लिया था, ठीक है। उसने अपनी जो मतलब कि उसकी राजधानी थी आगरा में थी, उसको दिल्ली में शिफ्ट करने का उसने निर्णय लिया, तब उसने इसका निर्माण करवाया था, ठीक है। तो ये उनके रहने का निवास स्थान था, एक तरीके से कह सकते हो मुख्य निवास था, ठीक है, मुख्य निवास स्थल था, ओके। अब बेटा ये एक बात बताओ, ये शाहजहाँ तुमने कहीं और भी सुना होगा कि शाहजहाँ ने किसका निर्माण करवाया था, तो तुम मुझे उसका कमेंट बॉक्स में लिखकर बताओगे कि किसने, शाहजहाँ ने और किसका निर्माण करवाया था, ठीक है। इसका निर्माण दिल्ली में यमुना नदी के तट पर लाल बलुआ पत्थर से किया गया। और इसका निर्माण बेटा लाल बलुआ पत्थर, देखो इसकी दीवारें जो है लाल रंग की है, वो किस लिए? क्योंकि इसका निर्माण लाल बलुआ पत्थर से किया गया था। और कहाँ पर बेटा? यमुना नदी के तट पर ये स्थित है, ठीक है। इसके वास्तुशिल्प का श्रेय उस्ताद अहमद लाहौरी को जाता है। और जो इसका बेटा मतलब कि जो इसकी डिजाइन है, जो इसका वास्तुशिल्प है, उसका श्रेय किसको जाता है, किसने मतलब कि इस तरीके का डिजाइन या निर्माण इसका करवाया था, तो वो था उस्ताद अहमद लाहौरी। उसने ये डिजाइन बनाया था कि इस तरीके का लाल किला बनाना है, ठीक है। तो ये बातें याद रखना जो जो इम्पोर्टेंट इसमें बताई जा रही है, ठीक है। ये वैसे तो आप डिटेल में अपनी बेटा सामाजिक विज्ञान में पढ़ोगे ही, ओके। अब बेटा इंडिया गेट के बारे में पढ़ते हैं, यहाँ भी आप जा चुके होंगे, पक्का बात है। तो यह एक युद्ध स्मारक है, ठीक है। तो इंडिया गेट क्या है, एक युद्ध स्मारक है। इसका निर्माण 1914 से लेकर 1921 के मध्य एवं विशेष रूप से प्रथम विश्व युद्ध के शहीद हुए ब्रिटिश भारतीय सेना के जवानों के सम्मान में किया गया था, ठीक है। तो बेटा ये जो इंडिया गेट है इसका निर्माण जो हमारी ब्रिटिश भारतीय सेना थी और प्रथम विश्व युद्ध के दौरान वो लड़ी थी, तो उसमें उसने कुछ हमारे जो जवान थे वो शहीद हुए थे, तो उनकी याद में इसका निर्माण किया गया था इंडिया गेट का, ठीक है। बारह फरवरी उन बारह फरवरी 1931 को इसका उद्घाटन लॉर्ड इरविन द्वारा किया गया, ठीक है। तो बेटा ये जितने भी आप नाम देख रहे हो, नए नए सुन रहे हो, अपनी सामाजिक विज्ञान में डिटेल में आप इनके बारे में पढ़ोगे, ठीक है। ये तो अब लॉकडाउन हो गया, इस वजह से आप अच्छे से डिटेल में नहीं पढ़ पा रहे हो, लेकिन जितना पढ़ पा रहे हो उतना भी अच्छे से पढ़ो, ओके। तो 12 फरवरी 1931 को इसका उद्घाटन किया गया था इंडिया गेट का, ठीक है। अब 1971 में अमर जवान ज्योति भारत के लिए प्राण न्योछावर करने वाले अज्ञात सैनिकों की याद में सदा प्रज्वलित रहती है। अब बेटा तुमने देखा होगा कि जो ये यहाँ पर इंडिया गेट है, इसके बीच में यहाँ देखते होंगे कि एक अमर जवान ज्योति या ज्वाला जलती रहती है, ठीक है, प्रज्वलित रहती है हमेशा चौबीसों घंटे, ओके। तो वो क्यों रहती है और उसका नाम क्या है? 1971 में बेटा एक युद्ध हुआ था भारत पाकिस्तान के बीच में, तो उस टाइम पर भी कुछ शहीद शहीद जो है जवान, जो हमारे जवान है वो शहीद हुए थे, ठीक है। तो उनके प्राण जो उन्होंने न्योछावर किए थे देश के लिए बेटा, उन अज्ञात सैनिकों की याद में वो ज्वाला जो है हमेशा प्रज्वलित रहती है, ठीक है। उसको हमने अमर जवान ज्योति का नाम दिया गया, क्यों वो मैं आपको बता दूंगी, क्वेश्चन करेंगे हम इससे रिलेटेड तब, ठीक है।
तो, तो चलिए बेटा अब नीचे के कुछ क्वेश्चंस हैं, इनको करते हैं, ठीक है। तो इनके मैं कुछ आंसर्स हैं अपने तरीके से बताऊंगी, अगर आपको कुछ और भी पता है तो आप वो भी लिख सकते हो इसमें, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो बेटा हमारा फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, लाल किले के महत्व का वर्णन अपने शब्दों में कीजिए, ठीक है। तो लाल किले का क्या महत्व है आपके शब्दों में या आपके विचारों में, तो उसका आपको वर्णन करना है यहाँ पर, ठीक है। मैंने कुछ पॉइंट्स लिखे हैं, तो इसके अलावा भी बेटा अगर आपको कोई पॉइंट्स आते हैं अच्छे से तो वो भी लिख सकते हो, ठीक है। तो फर्स्ट क्या लिखा है बेटा मैंने, और मैंने बेटा तीन चार पॉइंट्स लिखे हैं, तो आप अपनी क्लासेस के अकॉर्डिंग कर लेना। सिक्स्थ में हो तो दो पॉइंट्स कर लेना, और अगर आप सारा कर सकते हो तो इससे अच्छा तो कुछ है ही नहीं, ठीक है। सारा करोगे तो ईजी है, आसानी से आपको आ भी जाएगा, ठीक है। लाल किले का निर्माण मुगल बादशाह शाहजहां के द्वारा करवाया गया था, ठीक है। इसको बनाने के लिए लाल बलुआ पत्थर का प्रयोग किया गया था, इसलिए इसका नाम क्या पड़ा, लाल किला, ओके। तो ये पहला पॉइंट है। दूसरा बेटा, यह दिल्ली का सबसे बड़ा ऐतिहासिक किला है। यह एक प्रसिद्ध पर्यटक स्थल भी है, ठीक है, जहां पर हर साल हजारों पर्यटक अलग-अलग देशों से घूमने आते हैं। और इसे बेटा 2007 में यूनेस्को ने विश्व धरोहर का दर्जा दिया था, ठीक है। तो विश्व धरोहर का दर्जा मतलब कि ये बेटा पूरे विश्व की धरोहर है, ठीक है, मतलब जिसको हमें संभाल कर रखने की ज़रूरत होती है। अब ये यूनेस्को बेटा एक ऑर्गेनाइजेशन होती है, एक संस्था होती है जो क्या करती है, पूरे विश्व में देखती है, घूमती है और ये देखती है कि कौन सा जो ऐतिहासिक स्थल है जो कि हम सबकी एक धरोहर है, ठीक है। अब नेक्स्ट क्या है बेटा कि हर साल भारत के स्वतंत्रता यानी कि 15 अगस्त पर हमारे प्रधानमंत्री किले के मुख्य द्वार पर तिरंगा झंडा फहराते हैं, ठीक है, लाल किले के, और अपनी प्राचीर, ठीक है, या फिर इस लाल किले की प्राचीर से पूरे देश को संबोधित करते हैं, ठीक है। तो ये कुछ बातें इंपॉर्टेंट हैं जो लाल किले के बारे में, ओके। अब बेटा फर्स्ट सेकंड क्वेश्चन क्या है कि अमर जवान ज्योति क्या है, ठीक है। तो अमर जवान ज्योति के महत्व का वर्णन कीजिए। 1971 में भारत पाकिस्तान के बीच युद्ध हुआ था जिसमें अनेकों भारतीय सैनिक शहीद हुए। तब से भारत के लिए प्राण न्योछावर तब से भारत के लिए प्राण न्योछावर करने वाले उन सभी अज्ञात सैनिकों की याद में अमर जवान ज्योति को प्रज्वलित किया जाता है, ठीक है, या किया गया था तब, ओके, या किया जाता कर लेना, ठीक है, किया जाता है तब से, क्योंकि तब से लगाया ना हमने तो किया जाता है। तब से आज तक यह हर रोज चौबीसों घंटे दिन रात उन सभी सैनिकों की याद में प्रज्वलित रहती है, मतलब कि ये चौबीसों घंटे लगातार जलती रहती है, प्रज्वलित रहती है, ठीक है, कभी बुझती नहीं है, ओके। इसीलिए बेटा इसको क्या बोला गया, अमर जवान ज्योति का नाम दिया गया। क्यों अमर क्यों? क्योंकि ये चौबीसों घंटे चलती रहती है, बुझती नहीं है, तो ये एक तरीके से अमर है। और जवान यानी कि जवानों की शहीदों में, जवानों की यादों में ये जलाई जाती है। और ज्योति मतलब कि बेटा ज्योति प्रज्वलित की जाती है, इसलिए इसका नाम अमर जवान ज्योति रखा गया था, ओके। अब बेटा आपका जो थर्ड क्वेश्चन है वो क्या है कि कुतुब मीनार के निर्माण में प्रयोग होने वाली सामग्री का वर्णन करो, ठीक है। तो कुतुब मीनार की पहली जो तीन मंजिलों का निर्माण है वो लाल बलुआ पत्थर द्वारा हुआ, ठीक है। अगर किसी को बेटा दिख नहीं रहा हो, कोई प्रॉब्लम है, तो अपनी क्वालिटी को, ठीक है, ठीक करने की कोशिश करना, थोड़ा सा ये थोड़ी ब्लर भी है, ओके, इसके लिए माफ़ी मांगूंगी आपसे।
इसको सही कर लूँगी मैं नेक्स्ट टाइम, ओके। तो यहाँ पर आप थ्री डॉट्स दिखेंगे आपको वीडियो में, उनको सही करना, उस पर क्लिक करना, वहाँ पर क्वालिटी का ऑप्शन होगा, ओके। तो क्वालिटी में बेटा आपको काफ़ी सारी दिखेंगी, एक सौ चवालीस उस पर क्लिक करोगे क्वालिटी पर, टू एट्टी दिखेगा, ठीक है, थ्री सिक्सटी दिखेगा, तो आप थ्री सिक्सटी पर कर लेना, ओके, या इससे भी ज़्यादा हो तो उस पर करने की कोशिश करना, तो आपको दिख जाएगा, ठीक है। अब बेटा कुतुब मीनार की पहली तीन मंजिलों का निर्माण लाल बलुआ पत्थर द्वारा हुआ था और अंतिम दो मंजिलों का निर्माण किया बेटा वो संगमरमर व बलुआ पत्थर से किया गया था, ओके। अब बेटा जो नेक्स्ट या फोर्थ क्वेश्चन है हमारा वो क्या है कि बताइए कि माहवारी के अंत के उपरांत आप विद्यालय की तरफ से जाने वाले पिकनिक में किस ऐतिहासिक स्थल पर जाना पसंद करोगे, ठीक है। तो अभी तो ये माहवारी है बेटा, लेकिन स्कूल से पिकनिक जाता है, तो अगर ये स्कूल जब ओपन होते हैं और पिकनिक जाता है तो आप कहाँ जाना पसंद करोगे, किस ऐतिहासिक स्थल पर। तो बेटा मैंने यहाँ पर लिखा है, आप अपने तरीके से लिख सकते हो, मैं लाल किला देखने जाना पसंद करूँगी, ठीक है, या करूँगा जो भी है, ओके। या आप तीनों पे भी जाना पसंद कर सकते हो, या इसके अलावा भी तो वो सब भी नाम आप यहाँ लिख सकते हो, ठीक है। तो इस वीडियो में बेटा इतना ही, उम्मीद करती हूँ आपको अच्छे से समझ आई होगी, और कोई डाउट रहे हो तो बेटा फिर भी आप कमेंट बॉक्स में मेरे से पूछ सकते हो, ठीक है। तो अपना जो नेक्स्ट टॉपिक होगा नेक्स्ट वीडियो में करेंगे, तब तक के लिए ऐसे ही हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, पढ़ते रहिए और आगे बढ़ते रहिए। Thank you.